गाइस काफ़ी ये बेसिक क्वेश्चन है जिसमें आप कंपोनेंट समझते हो, जो वोल्ट मीटर है वो कैसे प्लेस किया जाता है सर्किट में और अमीटर कैसे प्लेस किया जाता है। हम लोग जानते हैं अमीटर हमेशा सीरीज़ में प्लेस्ड होता है। That means जो भी करंट या जो भी चार्ज बैटरी से चलेगा वो अमीटर के थ्रू होके जाएगा। तो हमेशा हम लोग जो अमीटर है वो सीरीज़ में प्लेस करते हैं, लेकिन जो भी वोल्ट मीटर है ये हमेशा पैरेलल प्लेस किया जाता है, उसके टर्मिनल के क्रॉस प्लेस किया जाता है, ठीक है, वोल्ट मीटर को, ताकि <clears throat> वो दोनों टर्मिनल के बीच में कितना पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो रहा है वो मेजर कर सके। अब हम लोग देखते हैं इस बेसिस पे जो पहला वाला डायग्राम है, this first diagram, इसमें वोल्ट मीटर को सीरीज़ में प्लेस कर दिया गया है और वोल्ट मीटर कभी भी सीरीज़ में प्लेस नहीं किया जाता है। इसका मतलब कि फर्स्ट ऑप्शन क्या हो गया आपका, रॉन्ग हो गया। अब नीचे अगर थर्ड वाले में आइए तो थर्ड में भी वोल्ट मीटर क्या है आपका, थर्ड में भी वोल्ट मीटर सीरीज़ में है, तो ये भी ऑप्शन गलत हो गया। नाउ और अगर हम लोग फोर्थ को देखते हैं तो फोर्थ में बिल्कुल सही प्लेस किया गया है। वोल्ट मीटर आपका क्या है, इसके टर्मिनल के अक्रॉस प्लेस किया गया है, मतलब पैरेलल प्लेस किया गया है, और दूसरा जो एलिमेंट है अमीटर वो सीरीज़ में प्लेस किया गया है। लेकिन गाइस इसमें दिक्कत क्या है, साइन का। जब आप साइन कैसे प्लेस करते हो तो कन्वेंशन क्या होता है, जहाँ से करंट इंटर कर रहा है डिवाइस में, है ना, जिस टर्मिनल से डिवाइस में करंट इंटर कर रहा है वो टर्मिनल पॉजिटिव लिया जाएगा। तो वोल्ट मीटर का बिल्कुल सही लगाया गया है, क्योंकि करंट ऐसे आ रहा है तो करंट ऐसे इंटर करेगा और फिर यहाँ से लीव करेगा। इसका मतलब जहाँ से इंटर कर रहा है वो पॉजिटिव टर्मिनल है और जहाँ से लीव कर रहा है करंट डिवाइस को वो निगेटिव टर्मिनल है। लेकिन दिक्कत कहाँ हो गई है, अमीटर में। अमीटर में करंट इंटर कर रहा है इधर से, लेकिन ये टर्मिनल निगेटिव दिया गया है और यहाँ से लीव करेगा करंट तो वहाँ पे पॉजिटिव दे रखा है। इसका मतलब ये भी ऑप्शन अमीटर की वजह से रिजेक्ट किया जाता है और सारी बातें सही करी गई हैं ऑप्शन बी में। That means B option is correct. Thank you guys.